जिसके सारे पाप खत्म हो गए हैं, जिसके जितने भी बुरे काम हैं, वो खत्म हो गए हैं, जिनको खीन आसब बोलते हैं, खीन और आसब ऐसे जो अरहत हैं, भिक्कुओं, उनको लाब सत्कार बिग्नकारी होता है, ऐसा भगवान बुद्ध ने एक समय बताया, भिक्कुओं की सभा थी, भिक्क्यों की सभा में भग्नवान बुद्ध ने कहा, कि जो अरत है जिसके सारे पाप जा चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, उसके लिए लाब और सत्कार यानि मान सम्मान और कोई लाब, बहुत ज़्यादा विग्नकारी और खराब है, ऐसा जब से ऐसी बात सुनकर जो आवस आनन्द थे, आवस का मतलब आयुसमान, आनन्द थे, वो भग्नवान से बोले कि भंते, भला अगर कोई व्यक्ती है, भिक्कु है, जिसके सारे पाप कर्म जा चुके हैं, जिसकी सारी बुराईयां खत्म हो चुकी हैं, सारे आसब बह चुके है ऐसा भिक्कु अगर लाब सतकार लेगा, या कोई अगर लाब लेता है, या कोई सतकार लेता है, तो वो कैसे विग्नकारी है, विग्नकारी का मतलब है विग्य कारी है, कैसे उसके लिए विनासकारी है, कैसे अहितकर है, कैसे खराब है, ये बात मेरी समझ में नहीं आई, क् कि भिक्कु तो अरत बहुत अच्छे होते हैं, कोई उनका लाब सत्कार करेगा, मान सम्मान करेगा, कुछ देगा, तो उनके लिए क्या दिक्कत है? तब भग्नवान बुद्ध ने इस छोटी सी बात को पूरी तरह से समझाया, उन्होंने कहा कि आनंद, जिसका चित पूरी तरह से नीमल हो चुका है, नीमल का मतलब है, मल खतम हो चुके हैं, इसको संस्काइट भासा में निर्मल बोलते हैं, नीमल हो चुका है, बिना मल का हो है, जो ब्राइयों से मुक्त हो चुका है, पूरी तरफ से, अंदर से भी और बाहर से भी, यानि वी मुद्ध तो हो चुका है, दोनों तरफ से मुद्ध हो चुका है, मुक्त हो चुका है, उसके लिए अगर लाब और सतकार को या आता है, तो वो इसलिए अहित कर है, क्यों क्योंकि अरहत जितने भी होते हैं वो तब ही बनते हैं जब उनके सारे राग और सारे द्वेस और सारे महमूर्दा वाले symptoms और जितनी भी properties हैं वो सब खतम हो जाते हैं इसलिए भग्नवान बुद्ध ने, भंते ने, सास्ता ने कोई भी अरहत प्राप्त पद का व्यक्ति हैं जिसके सारे राग और द्वेस खतम हो चुके हैं उसके लिए सतकार और लाव जैसी मान सम्मान ये विग्नकारी नासकारी होता है इससे भी आगे भग्रमान बुद्ध ने कहा कि आनंद यदि कोई व्यक्ति ऐसा है जो प्रमाद में नहीं है यानि एप्रमादी है कोई ऐसा व्यक्ति है जो आतापी है आतापी का मतलब है जो बहुत जादा साधना करता है तप करता है कोई ऐसा व्यक्ति है जो सत्थ के लिए सच के लिए दड़ संकल्प है और अपना जीवन सुखी सुख में विहार करता है उस व्यक्ति के लिए भी लाब प्रसंसा सत्कार ये नुकसान दायक हैं उसकी जीवन की सुख खरसांती खतम कर देंगे इसलिए निर्वान प्राप्त के मार्ग में अगर कोई चल रहा है तो उसके लिए लाब सत्कार बहुत ज़्यादा कठोर बहुत ज़्यादा कड़वा बहुत ज़्यादा तीखा बहुत ज़्यादा नुकसान दायक होता है आनंद ऐसा कहना चाहिए कि हम पैदा हुए हैं उत् पर यह अपने चित में नहीं ठहर पाएंगे यानि कि लाभ प्रसंसा या मान सम्मान की बात अगर हमारे मन में आएगी तो भी हम इसको पैदा नहीं होने देंगे बात छोटी है मगर इसका अर्थ बहुत गहरा है भगवान बुद्ध की संग के बाद में बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने भगवा यानि जैसा रंग भगनवान बुद्ध का चीवर का था वैसे चीवर को भगवा बोलते थे क्योंकि भगवान पैंते थे तो भगवा हो गया भगवा जो रंग था वैसे उसको कासाय बोलते थे कासा या मिट्टी जैसा बोलते थे या कासे जैसा बोल उसमें आगे, इन्फेक्ट उन्हों नहीं उसको खतम किया, क्योंकि वो बिना पड़े लिखे, बिना ग्यानवान, बिना सील वाले भिक्कु उसमें आगे, और वो अपने मान में, सम्मान में और प्रसंसा में लग गए, आपने देखा होगा कि आजकल पूरी दुनिया की होते हैं और वो बड़ी-बड़ी संपत्यों के पैसे के मालिक होते हैं, बड़ी-बड़ी राजनीतिक पहुंच रखते हैं, बड़े-बड़े उन्होंने जगे-जगे-जगे-जगे ब्रांच बनाई हुई होती हैं, दरसल वो जो जितने भी लोग इस तरतरा के हैं, वो मा बड़े जहाजों में घूमें, खुब बड़िया बड़िया खाना खाए, खुब बड़िया बड़िया महलों में रहे, और अपने आपको कहता रहे कि मैं राग से और मैं दोएस से लिप्त नहीं हूँ तो वो जूट बोल रहा है, जो व्यक्ति राग से दोएस से और मोह माया से लिप्त नहीं होता संत जैसा हो जाता है वो ना तो किसी की प्रसंसा चाता है नहीं किसी का कोई अबसब्द कहता है नहीं वो मान सम्मान के लिए कहीं जाता है नहीं कहीं वो कोई सतकार के लिए जाता है ये लाब और सतकार यानि कि वो लाब के लिए भी कोई काम नहीं करता ये लाब और सतकार और प्रसंसा से वो विमुक्त हो जाता है विमुक्त का मतलब है कि सरीर के मन के अंदर से भी मुक्त हो जाता है और बाहर जो फिजिकल वर्ड है उससे भी मुक्त हो जाता है ये किसी अच्छे व्यक्ति की सत्पुरुस की किसी ऐसे भिक्कू की जो बुद्ध के समय थी ये पहचान है कि अगर वो लाब से, सत्कार से, प्रसंसा से अपने आपको खतम कर चुका है फिर वो सच में आरत और संत होता है इसलिए भग्नवान बुद्ध ने कहा कि आनंद कोई व्यक्ति अगर कोई ऐसा है जो अपना जीवन सुख में बिहार करता है उसके लिए भी ये विग्यकारी हैं, विग्नकारी हैं उसको भी ये नुक्सान पहुँचाते हैं प्रसंसा जिसका रोग लग जाए प्रसंसा का, उसकी जब प्रसंसा नहीं होती तो उसको बेचैनी होनी सुरू हो जाती है वो बीमार हो जाता है, वो परिसान हो जाता है और वो उल्टी सीधी हरकतें करना सुरू कर देता है और पाप को फैलाता है कोई व्यक्ति अगर लाभ लेने लग जाता है तो वो लाभ का इतना आदी होता है कि अगर उसे लाभ ना मिले तो वो परिसान हो जाता है कोई व्यक्ति अगर किसी का मान सम्मान उसको ना दें फूल मला ना पेनाएं उसकी जैजैकार न न करें उसकी बात ना करें तो वो व्यक्ति फिर उल्टे सीथे काम करके नुकसान भी पहुंचाता है ऐसा भगनवान बुद्ध ने आनंद को संच्छेप में समझाया और बताया धन्यवाद